Hello traders, welcome back to my channel EquityStar. Traders, आज की इस video में banknifty को सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। इसके बाद सिमिलरली हम लोग nifty एंड stock को भी यहाँ पे देखेंगे। लेकिन आज expiry होने के कारण मैंने कल ही आप लोग को थंबनेल में लिखा होगा, आपने देखा होगा प्योरली वहां से टू से बोला था टू हंड्रेड का हाई लगाएगा, ठीक है। ऐसा आपको एक्सपेक्टेड था मार्केट इस टाइप से रैली कर सकता है, जो option यहाँ पे टू का स्ट्राइक प्राइस के अप्रोक्सीमेटली चल रहा हो। गाइस, जैसा आप देख रहे हैं ऐसा ही एग्जैक्टली होता, लेकिन मार्केट अगेन एंड अगेन काफ़ी टाइम्स ऐसा ट्राई किया, लेकिन कभी-कभी आपने अगर मेरे एनालिसिस को देखा होगा तो कभी-कभी आपने ये अनएक्सपेक्टेड मूव का नाम सुना होगा। आज मार्केट को ऐसा करना नहीं था, बहुत टाइम्स मार्केट यहाँ पे डाउन साइड जाने का कोशिश किया, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पे ये वाला हाई देखिए यहाँ पे लगा दिया। अब ऐसा भी नहीं है कि बहुत बड़ा मोमेंटम दे दिया गाइज, expiry है ये, इस टाइप से रेंज मोमेंटम करना मतलब आपको प्रीमियम डीके बहुत ज्यादा मिलेगा। जो option आपको सौ दिख रहा है अभी इस तरीका से सौ दिख रहा है, एक ही कैंडल में पंद्रह मिनट फाइव मिनट यानी कि एक मिनट के अंदर आपको ये पचास दिखेगा। इस टाइप से इसको बोलते हैं option वोलेटिलिटी। इस टाइप की सिचुएशन में option बायर्स को बहुत ज़्यादा यहाँ पे पेशेंसली काम करना होता है। थोड़ा भी आपने मिस्टेक किया आपका ऑल कैपिटल को यहाँ पे जीरो कर देगा। आपने एक महीना तक प्रॉफिट किया है और अगर रिस्क रिवार्ड, money मैनेजमेंट, ये सब सारे चीज़ें आप फॉलो नहीं करते हैं, ये सारे चीज़ को आपको वन ट्रेड, आपका वन ट्रेड जो है ना आपका ऑल मंथ का कैपिटल को ले लेगा। लेकिन मैं बिगनर्स में मैक्सिमम चीज़ें यही देखता हूं कि उसका माइंडसेट ये होता है कि मुझे जो लॉस प्रीवियसली हो चुका है उसको रिकवर करना है, चाहे मैं हीरो जीरो कॉल कोई भी खेल लूं उसको रिकवर करना है। मैं हमेशा बोलता हूं गाइज, हीरो जीरो भी आप अगर लेते हैं तो उसका रिस्क आप देख के लीजिए। जैसे कि आज मैंने एक पचास से हीरो जीरो दिया था तो पचास पॉइंट का रिस्क था, मुझे ये पता था, ठीक है। और इसके बाद अगर ये मान के चलो कि टारगेट नहीं दे रहा है या हमको एसएल, अ, लग रहा है तो हमको कहाँ निकलना है ये भी चीज़ें मुझे पता है। तो मैंने इसको टेन टू ट्वेंटी के अप्रोक्सीमेटली, अप्रोक्सीमेटली या फिफ्टीन, यहां से लगभग मैंने इसको थर्टी टू फोर्टी पॉइंट के रिस्क में इसको एग्जिट कर दिया। क्यों कर दिया? क्योंकि हमारे एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग मार्केट मोमेंटम नहीं कर रहा है, ठीक है। लेकिन मार्केट का जो सेंटीमेंट था, मार्केट का जो ऑल फॉर्मेट स्ट्रक्चर और बिहेवियर जो बोल रहा था, जो कह रहा था, वो कह रहा था डेफिनेटली यहां से मार्केट एक बहुत बड़ा मोमेंटम देगा। और आपने फ्री TELEGRAM चैनल में होगा तो बहुत अच्छा प्रॉफिट आपने गेन किया होगा। सेवेंटी से जो मैंने स्ट्राइक प्राइस दिया था, ये सेवेंटी से एक सौ तीन का हाई लगाया था मॉर्निंग में विद इन थर्टी मिनट के अंदर। तो आप लोग को यहां पे बहुत अच्छा, यानी कि मोर देन फिफ्टी परसेंट आपको प्रॉफिट जो है ना विद इन थर्टी मिनट के अंदर आपको मिल गया, वो भी expiry में। तो जो भी फ्री क्लाइंट होंगे, जो मेरे TELEGRAM चैनल में फ्री चैनल में होंगे, उनको तो जबरदस्त प्रॉफिट हुआ है, इसको आप कोई नहीं यहां पे रोक सकता है। जो ज्वाइन किया होगा, जो ज्वाइन नहीं किए है, इसी video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप ज्वाइन कर लीजिए। डेली बेसिस पे मैं live कॉल्स, live लेवल्स वगैरह देता हूं, जो आपको learning के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
वहाँ से बहुत कुछ लर्न कर सकते हैं, साथ में अर्न कर सकते हैं। अब मार्केट का सेंटीमेंट को समझिए, ऐसा क्यों हुआ। देखिए मार्केट को अगर अपसाइड भी जाना होता है तो मार्केट इस टाइप से नहीं करता, बार बार ऐसा फॉल डाउन नहीं दिखाता। यहाँ से जैसे रिजेक्शन दिया, सॉलिड ग्रीन कैंडल इस तरीका से बनाते हुए चला जाता है। यहाँ पे देखिए जैसे ग्रीन कैंडल बना, सेकंड कैंडल रेड बन रहा है, फिर से मार्केट सोच रहा है, फिर से डाउनफॉल आ रहा है। तो यहाँ पे बार बार मार्केट इस लेवल को रिजेक्ट करना, उसके बाद देखिए कोई भी कैंडल, इस सिंगल कैंडल को अगर हम छोड़ दे तो कोई भी कैंडल में वॉल्यूम नहीं है, चाहे वो अप साइड में गया या डाउन साइड में गया है। अप साइड में देखिए इसी ग्रीन कैंडल में वॉल्यूम है। उसके बाद अगेन जैसे यहाँ पे देखिए बायर्स आया होगा, इसको आप यहाँ पे देखिए ये ब्रेकआउट किया इस लेवल को। अगर हम इस लेवल को ड्रॉ नहीं करते हैं, रेजिस्टेंस लेवल को, प्योरली ब्रेकआउट है, सब कोई यहाँ पे बाय किया होगा, सबका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हुआ होगा। आपको लगता है कि ये इतना मोमेंटम किया है तो बहुत छोटा मोमेंटम है, लेकिन expiry में आप जाएँगे ना, expiry ट्रेड में कोई भी option का कॉल अगर लेंगे तो आपको डेफिनेटली यहाँ पे 60, 70, 80 पॉइंट भी नीचे यहाँ पे आते हुए दिखेगा प्रीमियम डीके और ड्यू टू वोलेटिलिटी के कारण। तो ये चीजें आपको डेफिनेटली देखने को मिला होगा। लेकिन आज मैंने ये तो बताया मैंने कि लॉस वहां पे 40 टू 50 पॉइंट्स का ऑलमोस्ट यह हुआ है प्रीमियम में, और इसको मैं एक झटके में एक ही कॉल में लगभग 100 मोर देन 100 पॉइंट लेके मैं इसको निकल सकता हूं। क्यों? देखिए अगर आप रिस्क अपने अकॉर्डिंग लेते हैं, 40 पॉइंट का रिस्क एक नॉर्मल स्टॉप लॉस है, कभी-कभी मार्केट आपको स्टॉप लॉस भी देता है, कभी प्रॉफिट भी देता है। अगर आप मार्केट से ये एक्सपेक्ट करेंगे कि मैं एवरी डे प्रॉफिटेबल रहूंगा, तो ऐसा कोई भी दुनिया में trader आज तक बना ही नहीं जो यहां पे कभी लॉस किया ही नहीं है। तो ये सब चीजें होते रहते हैं, तो हमको इसमें मॉरल डाउन नहीं करना है, इमोशनली अटैच नहीं होना है। हमको लॉस उतना ही लेना है जो हमारे अकॉर्डिंग अफोर्डेबल हो, जो हमारे कैपिटल के अकॉर्डिंग कैपेबल हो। तो उतना रिस्क लेंगे, उतना स्टॉप लॉस भी लेंगे, तो आपको इतना कैपिटल जरूर होना चाहिए, इतना लॉस आप कर सकते हैं जितना आप कल, यानी कि कल जब मार्केट स्टार्ट होगा तो सेम क्वांटिटी से ट्रेड करने के एबल हो। ऐसा अगर है तो इसका मतलब है कि आप trading जो कर रहे हैं trading के नेक्स्ट लेवल पे हैं। अगर आप ये चीजें मैनेज नहीं कर पा रहे हो तो आपको इसका मतलब है बहुत learning की जरूरत है, बहुत trading सीखने की जरूरत है, फोकस आपको देना होगा, फोकस करना होगा प्रॉपर learning पे, तब जाके ये स्किल आपको डेवलप हो पाएगा। ठीक है, मार्केट का काम है, मार्केट का अप डाउन करना काम है, ये आपको नहीं है कि सब दिन jackpot ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हो सकता है मैंने 50 डे कंटिन्यू स्ट्रीक मेंटेन किया, प्रॉफिट में रहा, लेकिन एक दिन लॉस हो सकता है। तो गाइज अफोर्डेबल रिस्क लीजिए, तभी तो आप कल जाके फिर से मैदान में खड़े रह सकते हैं। आप अगर सारा कैपिटल को एक ही दिन में लूज कर दिए तो कल जाके आप स्टैंड नहीं कर सकते मैदान में, आप खेल नहीं सकते हैं। तो ऐसा रिस्क आप ना ले कि आपका ऑल कैपिटल एक ट्रेड में जीरो हो जाए। ठीक है, अब देखिए गाइज, आज तो आपको वोलेटिलिटी यहाँ पे देखने को मिला। एवरी टाइम देखिए जब भी मार्केट यहाँ पे आया है रिजेक्ट करने का कोशिश किया है, एवरी टाइम जब भी आया है यहाँ पे देखिए लास्ट टाइम भी रिजेक्ट करने का कोशिश किया है। और एक चीज यहाँ पे देखिए आप लोग को देखने को मिलेगा, यहाँ पर जब भी मार्केट आया है अपसाइड का कैंडल बनाया है, किसी भी कैंडल में वॉल्यूम नहीं है कंप्लीटली, जो ग्रीन कैंडल वॉल्यूम वाली कैंडल हम बात करते हैं, कोई भी कैंडल इस टाइप से नहीं है, मतलब यहाँ पे बायर्स इंटरेस्टेड नहीं है। ऑलवेज मार्केट को ऊपर से सेलिंग यहाँ पे प्रेशर देखने को मिल रहा है, ऑलवेज मिल रहा है। और इसका रीजन क्या है कि nifty क्या हुआ, ओवरऑल ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट करके ऊपर सस्टेन कर गया, बस यही रीजन था। अगर nifty वहां पे डाउन साइड का, वहां पे मोमेंटम दिखा देता तो Banknifty का मजाल नहीं देगा, आज आपके ये अगेंस्ट में चला जाता, ठीक है। हर कोई जो भी बंदा है, किसी का भी आप एनालिसिस देखेंगे वो यही किया होगा कि कल जो है रैली आने वाला है, पैनिक सेलिंग आने वाला है, ठीक है। और मुझे अभी इस तरीका से लग रहा है कि अगर ऐसा आज नहीं हुआ और जिस टाइप से ये टॉप लेवल पे सस्टेन कर रहा है गाइज, यहां से अनएक्सपेक्टेड मूव कभी ना कभी सरप्राइज तो करेगा मार्केट, डेफिनेटली करेगा। और ऐसा करेगा जिस दिन आपका ये दो दिन अगर स्टॉप लॉस हुआ है ना, इसका आपको टेन एक्स निकाल के एक दिन का मोमेंटम में देगा। लेकिन आप तैयार रहना पड़ेगा आपको, उसके लिए आपको हमेशा तैयार रहना पड़ेगा, तभी जाके ये चीजें कैच होगा। अब डर के मारे एक ही दिन में एक ही छोटा सा टारगेट लेके आप प्रॉफिट लेके निकल जाओगे तो फिर होगा नहीं। आपको रिस्क के अकॉर्डिंग पूरी तरीका से फॉलो करना, तभी जाके ये होगा। अब देखो यहां पे करना क्या है, कल के अकॉर्डिंग अगर एज ए नॉर्मली यहां पे ओपन होता है और मार्केट यहां पे ऊपर के डायरेक्शन में निकलता है तो गाइज यहां पे ऐसा नहीं कि बाय कर लेंगे। बाय अगर करने के लिए जाएंगे तो nifty को भी हमको देखना पड़ेगा क्या इस टाइप की वोलेटिलिटी तो नहीं शो कर रहा है। अगर nifty भी आपके डायरेक्शन यानी कि अप साइड के डायरेक्शन में है और मोमेंटम अप साइड है तो यहां पे क्वांटिटी कम रखिए। मैं हमेशा बोलूंगा क्वांटिटी कम रखिए, क्योंकि trending यहां पे डाउन लग रहा है, अगर आपके अगेंस्ट जाता है क्वांटिटी कम रखिए। फर्स्ट टारगेट 650 यहां पे इजीली ले सकते हैं। लेकिन यहां पर एक ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर ये टॉप का रेजिस्टेंस लेवल जो स्विंग हाई है हमारा, इसको ब्रेकआउट कर देता है गाइज यहां पे मार्केट, तो बहुत बड़ा रैली यहां से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यहां से 1% और 2% ऊपर के डायरेक्शन में टारगेट देखा जा सकता है। और अगर मार्केट यहां पे ओपन होता है और इस रेंज में आ जाता है तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए। यहां पे ऐसा नहीं कि जबरदस्ती कोई भी ट्रेड पुट कर दीजिए और अल्टीमेटली यहां पे लॉस हो कर लीजिए। गाइज आपको वेट करने की जरूरत है। 45,000 मेजर सपोर्ट है, रेंज सपोर्ट है, जो एक स्विंग लो भी है। तो यहां जब ब्रेकडाउन मिल जाता है प्रॉपरली तो हम लोग विदाउट एनी हेजिटेशन यहां पे हम लोग रेगुलर क्वांटिटी से सेल करेंगे, दोनों टारगेट इजीली आपको मिल सकता है। गाइज यहां पे अगर मैं nifty को देखूं तो इसीलिए मैंने अभी जस्ट बोला था कि nifty क्या किया, यहां पे स्ट्रगल करते हुए ऊपर तो गया, और ये भी देखिए बार बार रिजेक्शन यहाँ से शो कर रहा था, इसके बावजूद यहाँ पे देखिए ब्रेकआउट दे दिया। और ब्रेकआउट देने के बाद भी ऐसा नहीं कि कोई वॉल्यूम बहुत स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम है, वॉल्यूम थोड़ा सा वॉल्यूम है, उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है बायर्स का। और बार बार रिजेक्शन देखिए ऑलरेडी मार्केट शो कर रहा था, यहाँ पे अनएक्सपेक्टेड मूव बोल सकते हैं या फिर ऑपरेटर गेम कुछ ना कुछ तो जरूर ऐसा हुआ है जिसके कारण ये अनएक्सपेक्टेड मूव दिया है और बड़ा रैली यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं हुआ है, ठीक है। लेकिन यहाँ से मार्केट को डाउन साइड जाना चाहिए था और इसीलिए banknifty भी आपके अगेंस्ट चला गया, ठीक है। गाइज एक चीज ये बताना चाहूंगा, अगर आपके पास कैपिटल बहुत कम है तो गाइज आपके पास एक बहुत बढ़िया सा ऑफर है, मेरे लिंक से आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और कम कैपिटल में भी मेरे साथ आप प्रीमियम TELEGRAM चैनल में ऐड हो सकते हैं अकाउंट ओपन करने के बाद, और वहां पर learning प्लस earning दोनों चीजें फ्री में कर सकते हैं, जिसका वैलिडिटी आपको लाइफ टाइम के लिए मिलेगा। और ये ऑफर मुझे लगता है कि लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए है, दोबारा आपको मिलने वाला नहीं है। तो लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ अकाउंट ओपन करके मुझे TELEGRAM पे कांटेक्ट कीजिए और वहां पे आप इसका सबका बेनिफिट वहां पे लीजिए, ठीक है। अब गाइज यहाँ पे अगर हम कल के अकॉर्डिंग बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए बेयरिश इंगल्फिंग कैंडलस्टिक पैटर्न बनाया हुआ है। एग्जैक्टली इस 500 को ओवरऑल ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हाई जो है अप्रोक्सीमेटली 510 जो ये लेवल इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे बेयरिश इंगल्फिंग बनाया, मतलब मार्केट अगर इसी रेंज में एज ए नॉर्मली यहीं पे, मतलब जहां पे क्लोज हुआ है वहीं पे ओपन होता है, तब तो आपको यहां से डाउनफॉल इस तरीका से देखने को मिल सकता है। लेकिन ऐसा नहीं कि यहीं से हम लोग सेल कर देंगे। सेल तब करेंगे जब हमको ये 400 वाला लेवल को नीचे ब्रेकडाउन कर देगा और यहां पे क्वांटिटी हमारा कम रहेगा, क्वांटिटी ज्यादा नहीं रहेगा। हो सकता है मार्केट फेक ब्रेकडाउन दे और यहां से अगेन अपसाइड का मोमेंटम देने लगे, ठीक है, तो ऐसा हो सकता है। लेकिन अगर इस रेंज में आते आते यहां पे 330 को ब्रेकडाउन कर देता है, जो स्विंग लो है प्रीवियस 2 टू 3 डेज का स्विंग लो है, यहां से एक पैनिक सेलिंग देखने को मिल सकता है। यहां से क्वांटिटी इंक्रीज भी कर सकते हैं, लेकिन एज ए सेफ trader यहां पे न्यू एंट्री भी बना सकते हैं ये सारे टारगेट के लिए। और अगर मार्केट यहां पे 510 के ऊपर निकलता है ग्रीन कैंडल के साथ सस्टेन करना चाहिए, रेगुलर क्वांटिटी से यहां बाय करेंगे, दोनों टारगेट इजीली यहां पे देखा जा सकता है। आज जो मैंने आप लोग के लिए stock लिया है ये है जस्ट डायल, ठीक है। जस्ट डायल में देखिए प्रीवियसली काफी दिन से अगर आप 10 टू 15 डेज का अगर मैं बात करूं तो आप देखने चाहेंगे यहां से मार्केट डाउन साइड बिल्कुल चल रहा था। आज ही देखिए यहां पे लॉन्ग टाइम फ्रेम में इसको ब्रेकआउट किया, लेकिन काफी देर तक यहां पे इस लेवल में देखिए सस्टेन किया था। यहां पे एक तरह से बोलेंगे बॉक्स strategy का भी फॉर्मेशन यहां पे इस तरीका से कर दिया है ये वाला। और जैसे बॉक्स को ब्रेकआउट किया देखिए सिंगल कैंडल यहां पे यहां तक मतलब सेकेंड टारगेट तक दे दिया, उसके बाद मार्केट अगेन यहां पे वोलाटाइल हो गया। तो मैं ये बोलूंगा यहां पे देखिए एक तो इंक्लाइन ट्रायंगल पैटर्न ये वाला बना हुआ है, इसको जैसे ब्रेकआउट किया मार्केट को टारगेट तो देना ही देना था, वो आपको दिया भी। लेकिन कल के अकॉर्डिंग अगर देखते हैं तो यहां पे मार्केट ट्रेंड को चेंज किया है, मतलब जो ट्रेंड यहां पे डाउन साइड में आ रहा था लॉन्ग टाइम फ्रेम में यहाँ पे ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करने के बाद ट्रेंड को चेंज किया है अप साइड में। तो कल के अकॉर्डिंग अगर एज ए नॉर्मली यहीं पे ओपन होता है 743 जो रेजिस्टेंस लेवल है इसको ऊपर ब्रेकआउट कर देता है। मार्केट को सस्टेन करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए ये मार्केट, ये जो stock है ये वोलेटाइल काफी ज्यादा रहता है। यहां पे देखिए ब्रेकआउट किया, काफी देर तक वोलेटाइल रहा, यहां पे ब्रेकआउट किया, काफी देर तक वोलेटाइल रहा। इसीलिए जब मार्केट ब्रेकआउट फोर सेवन हंड्रेड फोर्टी थ्री को करता है तो सस्टेन करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ही यहां पे क्वांटिटी कम रखिए, ठीक है, इसमें ज्यादा मत रखिए, वोलेटाइल stock है बहुत ज्यादा, क्वांटिटी कम रखिए। टारगेट 750 फर्स्ट टारगेट ले सकते हैं, सेकंड टारगेट यहां पे 757, ठीक है, सेकंड टारगेट आप लोग ले सकते हैं। इसमें मैं डाउन साइड का एक्सपेक्टेशन नहीं कर रहा हूं क्योंकि मार्केट अल्टीमेटली ट्रेंड को चेंज करके अप साइड किया है, तो यहां पे अप साइड का मोमेंटम मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं, ठीक है। तो गाइज मैं उम्मीद करता हूं कि इस video से आप लोग को काफी कुछ सीखने को मिला होगा। तो video पसंद आया तो video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में न्यू है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for your love and support.